तो साल के आखरी दिन में किसान संगटनों का आंदोलन चल रहा है और नए साल की शुरवाद भी आंदोलन से ही होगी किसान संगटनों ने एक जनवरी को दिल्ली और आसपास के लोगों से अपील की है कि वो बॉर्डर पर आकर ही नए साल मनाए उदर दूसरी और नए साल में सरकार के साथ बैठा को लेकर भी किसान संगटनों को ज्यादा उमीद नहीं है लहाजा आंदोलन को तेज करने की रणीती भी बनाई जा रही है पूरे मामले पर करांतिकारी किसान यूनियन पंजाब की अध्यक्ष डॉक्टर दर्शन पाल लहसे बातचीत की मिनस स्योगी विश्व जी जाने साल दो हजार बीस का समापन होने जा रहा है कल से नए साल की शुरुवात होगी मरसा डॉक्टर दर्शन पाल जी है किसानों का अंदोलन लगातार चली रहा है डॉक्टर साब आज एक साल का समापन हो रहा है और अंदोलन लगातार चली रहा है कल नए साल की शुरुवात भी होगी आप लोग की क्या तैयारी देखे पहले तो 2020 चो खत्म हो रहा है 211 शुरू हो रहा है हमारी तैयारी यह है कि हमने कॉल दिया है दिल्ली और स्रोंडिंग एरिया के लोगों को कि आईये नए साल का आगाज जो है हमारे साथ यहां लंगर चक के चाहे पी के गाना वाना का कि कीजिए लोगों को एक तो उंदो को एक नई जोश से नहीं तैयारी से नाइ से नहीं मने आगे से जादा जूश से चलाने का संकल्ब लेना आज बैठे के हमारी उसमें तैय करेंगे तीस्रा यह हैं के उल्च को वीक जर्फनेस को उसके जो भी है उसको भर के नया अन्दोलन को एक एक यह बोलिए कि इसकी लगातारता ओसकी शार्पनेलिश usk Hairpnesion करना यह हमारे सामने-गार सामरे नये साल में बड़ा कारिया रहेगा क्योंकि हम यह सूचते हैं कि दो इसुग वार बचे हो यह बड़े इशू है इसके लिए अंदोलन को और बड़ा बनाने का हमें जरूरत है दो छोटे इशू सरकार मानी है लेकिन कानूनों को निरस्ट करवाना और MSP की गरंटी करवाना ये बहुत बड़े इशू है बलके खेती सेक्टर के MSP एक ऐसा इशू है जो शायद मुझे एक तरह का चैलिंजिंग ये रहा है अगर हम जीत गए तो हम कहेंगे लोगों को कि इसको किसान वर्ष के रूप में मनाईए ठीक है तो एक कॉल देगे लोगों को चलिए जान तार को चुकी बैठक आपकी होनी ही है सरकार से फिर से तो उससे पहले क्या मतलब आंदोलन और तेज होता हुआ दिख जाएगा ने उससे पहले नहीं अंदोलन तो लगतार तेज है लगते हैं अलबी हैदराबाद में इंफल में रैलीज हुई है परसो पक्ना में हुई है थंजावूर में तामिन अडू में हुई है एक सो के उपर पके धरने चल देश में और देश मे हर जगा किसानों का कौारडीनेशन बनके दोलों में लोग आ रहे हैं और ये जो पांच-छे जगा यहां धरने लगते हैं इसमें जनता एक तरह बड़ी बारिश नहीं होती उस तरह से आके गिर रहे हैं और मैं आज ही मुझे खबर दिया पंजाब में देश के जो बड़े बड़े बुद्धी जीवी लोग हैं उन्होंने अभी इस पहले हफते में ही बड़ा एक मार्च रखा है जो गवर्नर की तरफ जाएंगे पंजब ही मुझे कोई बता रहा था स्टूडेंट्स फॉर फार्मर्स कोई ऐसा बैंदर बनने जा रहा है तो कहना में यह चाहता आप बस में सफर करो ट्रेन में करो घर में बैठो आफिस में बैठो लगता हर जगा इसकी चर्चा हो रही है अट लिस्ट नॉर्दन इंडिया की स्टेट्स में तो हो रही है यह तो मुझे पका बता है सौधरन का मैं बात नहीं कर चकता है तो यह जब चर्चा ऐसी संदोलन और जिसका आई जो हर जगा जिसकी चर्चा होती है तो लोगों को लगता है संदोलन में जाके देखके तो लेकर कुछ काफी आपती हो रही है परतानमंत्री को लेकर अपसब्द कहे जा रहे हैं यह सब चीजों के कंड्रोल करने की जड़त है कहीं कहीं यह होता है पंजाब में कुछ जियों के टावर्स को नुकसान पचाया गया परधान मंतरी के बारे में कुछ अपशब बोले जाते हैं उसको हम कोशिश करते हैं कि उन चीजों को नौजवानों को समझाया जाए समझाते भी हैं लेकिन आप देखिए चार महीने से हमने एक पत्ता भी किस खुबी है कि ये अंदोल बढ़ता भी गया है और इसने कुछ इस तरह का कोई मील पत्थर पॉजिटिवली तो बनाया है कुछ नेगेटिवली इस अंदोल में एंटर करने की अगर कोशिश भी की हो किसी नो उसको सनब कर दिया एक आकरी सवाल बज़गा हूँ चार तारीक कि मीटिंग में मेरी परसनल वो असेस्मेंट है कि इतनी जल्दी कुछ निकलेगा नहीं क्योंकि इशू मैं जो बताओं इसको परपोर्पोर्स्टरिटी में सोचता हूँ कि जो हमारा हूँ है वो बीस परसेंट आभी एटी परसेंट होना बाकी है तो एटी परसेंट को कर लेकि कह साल का समापन भी किसानों का अंदून के बीचई होगा और नए साल का आगाज भी आंदून के बीची होने जा रहा है लेकिन ये जरूर कहे हैं कि चार तारीकी बैठक महतफृण होने वाली है पर ये भी कहा रहे हैं कि उससे ज़्यादा उंबीद नहीं है क्योंकि मुख्य मांगयां जो हैं उस पर डिसकसन चार तारिकी बैठक में ही होना है सिंगो बालर से के अपरसा ललित के साथ मैं विश्चुची ज़ा टोटल न्यूस दिल्ली